फ्री में सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल कहानी सबकी को और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको मिले लेटेस्ट वीडियो के अपडेट सबसे पहले आलो फ्रेंड्स आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल केस के आने की कहानी सबकी में मैं हूँ आपका फ्रेंड आपका दोस्त धनीश दोस्तो इम्रान हासमी के आने वाली ये चार दंदार फिल्में जो एक बार फिर उन्हें सुपरस्टार बना सकती है जी हाँ दोस्तो फिल्म कैप्टन नवाब जिसकी सूटिंग 2017 में सुरू हुई थी इस फिल्म को एंथनी डिसुजा डिरेक्ट कर रहे हैं दोस्तो मैं आपको बता दू कि ये एक इस्पाय थ्रिलर फिल्म है जो कि भारत और पाकिस्तान दोनों के लिए चासुसी करता है और इस फिल्म में मालवी का राज भी काम कर रहे हैं दोस्तो जिनका ये डेब्यू फिल्म होगा अब हम अगर दूसरी फिल्म की बात करें तो इमरान हासमी की आने वाली दूसरी फिल्म का नाम है दब बॉडी जी हाँ दोस्तो जिसे जीतू जोसेफ डाइट कर रहे हैं इस फिल्म में साउथ एक्टरेस वेदी का कुमार नजर आने वाली हैं और रिशी कपूर एक महतपूर्ण किदार निभाते नजर आएंगे इस फिल्म को अगले साल रिलीज किया जाएगा दोस्तो अगर हम बात करें इमरान हाशमी की तीसरे फिल्म के बारे में तो सैमिक सेन की इन्रिजिसन में बन रही चीट इंडिया में इमरान हाशमी को लिया गया है इस फिल्म को T-Series प्रोड्यूस करेगी फिल्म का सुटिंग लोकेशन लखनो रखा गया है इस फिल्म को अगले साल 25 जनवरी को वर्ल्ड वाइड रिलीज किया जाएगा दोस्तो अब बात करते हैं चौते फिल्म के बारे में एक बार फिर मर्डर की रिलीज में इमरान हासमी की वापसी हुई है जी हाँ इसे विक्रम भठ ही डायक करेंगे और इस बार अभिनेत्री एली अबराहम को कास्ट किया जाएगा इस फिल्म के दूसरे भाग में जैकलीन फर्नांडेस को लिया गया था और ये एक सुपर हिट सीरीज है दोस्तो जिसमें आपको बहुत ही अच्छा सस्पेंस देखने को मिलता है दोस्तो ये थी इम्रान हासमी की कुछ आने वाली फिल्म है जिसके बारे मैं आपको पताया तो आपको इम्रान हासमी के फिल्म है कैसी लगती है प्लीज कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बत़ाए Thanks a lot for watching this video. Take care dostum. Bye-bye.